आज की डाई में जो हम चीज़ इस्तेमाल करें, सबसे पहले मैं उसके बारे में आपको बता देती हूँ। ये है लहसुन प्याज के छिलके। एक तो इसे, इस डाई को इस्तेमाल करेंगे अगर आप तो इससे आपको कुछ भी खर्च नहीं करना पड़ेगा। ये बहुत ही सस्ती हेयर डाई है और बहुत ही अच्छी है, क्योंकि लहसुन प्याज के छिलके ऐसे होते हैं जो हम घर में रोज़ इस्तेमाल करते हैं और रोज़ फेंक देते हैं। लेकिन अगर आप उस, उन चीज़ों को, लहसुन प्याज के छिलकों को इकट्ठा करके इस तरीके से सुखाकर पाउडर बना लेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि लहसुन प्याज के छिलके जिन लोगों के बाल उड़ जाते हैं उनके लिए तो है ही बहुत अच्छे, क्योंकि अगर आपके बाल उड़ गए हैं, आप इस तरीके से जैसे आज मैं बता रही हूँ उस तरीके से हिना में इस्तेमाल कर लेंगे तो आपके बाल जो उड़ गए हैं वो तो आएंगे ही हंड्रेड परसेंट, लेकिन जो बाल सफ़ेद हो गए हैं वो भी बहुत ही जल्दी काले होने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि जो बालों की जड़ों का मेलानिन कम हो जाता है वो लहसुन प्याज के छिलकों से बहुत ही जल्दी बनना शुरू हो जाता है और वो बहुत जल्दी कंट्रोल हो जाता है, जिससे सफ़ेद बाल बहुत ही जल्दी काले होने शुरू हो जाते हैं। क्योंकि सफ़ेद ये जो प्याज के छिलके हमने लिए हैं लहसुन और प्याज की, इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में सल्फ़र होता है, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बी ट्वेल्व होता है, जो बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना गया है, बालों को काला बनाने के लिए, बालों की जड़ों को मजबूत बनाने के लिए, तो ये बहुत ही अच्छा है। तो इससे हम डाई बनाएंगे आज। तो ये देखिए, मैंने सबसे पहले इसमें जो आज मैं चीज़ इस्तेमाल करूँगी वो है लहसुन प्याज के छिलकों का पाउडर, और दूसरी चीज़ इसमें इस्तेमाल करेंगे हम आंवला। आंवला इसलिए इस्तेमाल करेंगे क्योंकि आंवला में बहुत ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी होता है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है बालों के लिए, और ये आपको कोई भूनना पीसना कुछ नहीं है, सिर्फ आपको नॉर्मल आंवला पाउडर लेना है। अगर आपके पास घर का पिसा हुआ है तो और ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर आपके पास बाज़ार वाला है तो आप बाज़ार वाला भी ले सकते हैं। ये मेरा घर का पिसा हुआ है क्योंकि मैंने आपको बहुत बार बताया मैं घर की चीज़ें इस्तेमाल करती हूँ, मैं कोई भी बाज़ार की बहुत ही कम चीज़ें इस्तेमाल करती हूँ, इसलिए। तो चलिए अब फटाफट शुरू करते हैं इन दोनों चीज़ों की डाई बनाना। लेकिन प्लीज़ उससे पहले चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि आप कोई मेरी अच्छी वीडियो है तो किसी और को भी पसंद आती है तो उसके साथ भी शेयर कर सकें। और अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और फ़ायदा होता है तो प्लीज़ बहुत अच्छा सा कमेंट कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं एक बहुत अच्छी सल्फ़र से भरी हेयर डाई बनाना। अभी देखिए कढ़ाई मैंने गैस पे रख दी है और इसमें डालेंगे हम एक कप पानी। अगर आप ये जो मैं आज आपको बता रही हूँ, आप इस तरीके से इसे थोड़ा ज़्यादा बनाकर भी स्टोर कर सकते हैं, या फिर आप लोहे की कढ़ाई में छोड़ दीजिएगा, तो उससे क्या होगा, ये बहुत ही जल्दी काली हो जाएगी और इसे आप जब चाहें अपने बालों में लगा सकते हैं। तो आप इसे एक हफ्ते का भी बना के रख सकते हैं, जो आज मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि इसमें मैं हिना का इस्तेमाल नहीं करूँगी, मैं सिर्फ इसमें लहसुन प्याज के छिलके और आंवला का ही इस्तेमाल करूँगी। तो इसके लिए मैंने एक कप लिया है पानी और उसमें अब हम डालेंगे लहसुन प्याज के छिलके। अभी देखिए एक चम्मच और दो चम्मच और ये तीन चम्मच। इसमें मैंने एक कप पानी में ली है तीन चम्मच लहसुन प्याज के छिलके, और इसमें लूँगी मैं ये एक चम्मच और ये दो चम्मच। अब इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इनको पकाएंगे।
अच्छे से इनको मिक्स करना है। सल्फ़र बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। अगर आप अपनी डाइट में भी एक कच्चा प्याज डेली खाना शुरू कर देंगे, जैसे आधा आप दिन में खा लीजिए, आधा आप शाम को खा लीजिएगा, अगर एक कच्चा प्याज डेली शामिल कर देंगे तो आपके बाल ना बहुत जल्दी काले होने शुरू हो जाएँगे, क्योंकि सल्फ़र बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा माना गया है। क्योंकि जो कच्ची प्याज होती है वो हमारी इंटरनल बॉडी के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, आँखों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, लेकिन वो बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो देखिए इस तरीके से हम इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम लगभग दो से तीन मिनट तक कम गैस में पकाएँगे, क्योंकि जो लहसुन प्याज के छिलके होते हैं, जब हम उनको पकाते हैं तो वो उनका जो लिक्विड बनेगा ना, वो वो थोड़ा जेल फॉर्म में होता है, उसे आप ऐसे ही ब्रश की सहायता से भी अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं, जैसे हम कोई भी बाज़ार वाली डाई इस्तेमाल करते हैं। बस फ़र्क इतना है कि हम ये चीज़ें जो आप बाज़ार से ख़रीद कर लाते हैं, क्योंकि बहुत लोग आलस करते हैं, कौन बनाएगा, कौन झंझट करेगा तो वो लोग फटाफट बाज़ार से ख़रीदते हैं और लगा लेते हैं बालों में, लेकिन उनको ये नहीं पता कि बाद में उसका कितना साइड इफ़ेक्ट होता है। आई आई, जो आपकी आईब्रो होती है, जो आईलिड होती है, वो सब सफ़ेद हो जाती हैं बाद में तो वो जो हम कलर बाज़ार वाला इस्तेमाल करते हैं, उसी की वजह से होती है। और इस, अगर हम घर वाली चीज़ें इस्तेमाल करेंगे तो हमारी उससे आईब्रो के बाल, जो हमारी आँखों की पलकें होती हैं, वो सब बहुत काली बनी रहेंगी, वो जल्दी से सफ़ेद नहीं होंगी। और अब हम गैस को थोड़ा कम कर देंगे और इसको पकने देंगे। हर्बल चीज़ें अगर आप जैसे केमिकल वाली चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, उससे आपकी जो आईब्रो के बाल हैं, आई लिड है, वो सफ़ेद होनी शुरू हो जाती है। लेकिन अगर आप हर्बल चीज़ें इस्तेमाल करेंगे तो जब सिर को आप वॉश करते हैं तो उसके बाद वो पानी कहीं ना कहीं हमारी फेस पर भी लगता है, हमारी आईब्रो पर भी लगता है। तो जिस तरीके से आप केमिकल वाली डाई से उन्हें सफ़ेद बना रहे हैं ना, इस तरीके से आप हर्बल वाली डाई से उन्हें ब्लैक भी बना सकते हैं। ये भी मैं आपको बता दूँ, क्योंकि ये चीज़ें हर कोई नहीं बताएगा आपको कि ये इतनी बारीकी से कोई नहीं बताता है कि आपकी आईब्रो या आईलिड कैसे हल्की हो गई है, क्योंकि केमिकल वाली डाई से जैसे आपके बाल उड़ने शुरू हो जाते हैं, बाल उतरने शुरू हो जाते हैं, उसी तरीके से आप जब हर्बल चीज़ इस्तेमाल करते हैं उससे आपकी जो आईब्रो है आपकी घनी होनी शुरू हो जाएँगी, वो सफ़ेद नहीं होंगी। तो इसी तरीके से जैसे आपके बालों के सिर के बाल उड़ते हैं, उतरने शुरू हो जाते हैं, ऐसे आईब्रो भी कमज़ोर हो जाते हैं केमिकल वाली डाई से। ये देखिए इस तरीके से अब ये बहुत हद तक पक चुका है। तो अब इसे हम थोड़ा सा हल्का सा और पकाएँगे लगभग एक मिनट तक, और उसके बाद हम इसे रूम टेम्परेचर पर आने देंगे, यानी कि ठंडा करेंगे, और उसके बाद हम इसे स्ट्रेन आउट करेंगे। देखिए, और आप देख सकते हैं सिर्फ आंवला और मैंने लहसुन प्याज के छिलके लिए हैं, दोनों चीज़ें कितनी ब्लैक हो गई हैं और ये बहुत ही अच्छी है बालों के लिए। जिन लोगों को ये लगता है कि वो लोग डाई लगाना पसंद नहीं है, बहुत लोग ऐसे होते हैं, तो वो ये जेल वाली चीज़ें लगाकर इस तरीके का जो मैं आपको स्प्रे बताती हूँ, लिक्विड बताती हूँ, इस तरह का तरीके से अपने बालों में ऑयलिंग की तरह मसाज करके उसे छोड़ देंगे तो उससे क्या होगा ना, वो बहुत जल्दी अपने बालों को काला बना सकते हैं। क्योंकि ये हर लोगों के लिए बहुत अच्छा है, जिन लोगों को कोल्ड होता है, साइनस होता है, उन सब के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और क्योंकि प्याज की तासीर थोड़ी गर्म होती है, लहसुन प्याज के छिलके जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो थोड़े गर्म होते हैं तो उससे आपको कोल्ड भी नहीं होगा और जो साइनस की प्रॉब्लम है ना वो भी नहीं होगी, क्योंकि ये आपके सिर को बिल्कुल भी ठंडा नहीं करेंगे, ये गर्म रखेंगे लगाने के बाद बालों में। देखिए इस तरीके से, क्योंकि इसमें जो सल्फ़र होता है वो सिर को थोड़ी गर्म तासीर देता है और उससे क्या होता है, जो वो जड़ों में जाता है ना सल्फ़र तो उससे बहुत ही जल्दी बालों की जो जड़ें हैं ना वो वो दोबारा रीजनरेट हो जाती हैं, यानी कि दोबारा आपके बाल निकलने शुरू हो जाते हैं। अब हम इसे बंद कर देंगे गैस को और इसे हम रूम टेम्परेचर पर ले आते हैं और उसके बाद हम इसे स्ट्रेन आउट करेंगे। तो इसको मैं चारों तरफ़ फैला देती हूँ जिससे कि ये अच्छे से ब्लैक हो जाए और भी ज़्यादा और ये ठंडी होकर हम हमें जैसा चाहिए वो वैसा बन जाए। और ये देखिए रूम टेम्परेचर पर आ चुका है और अब हम इसे छान लेंगे, क्योंकि छानने के बाद अब मैं आपको इसका रिज़ल्ट दिखाऊँगी कि इसका रिज़ल्ट कैसा हुआ और कितना ब्लैक बना है ये। तो इस तरीके से हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। आप इसे धीरे धीरे ऐसे स्ट्रेनर में डालते रहिए और जो उसका लिक्विड है वो पूरा देखिए नीचे निकलता रहेगा। छनने के बाद कितना ब्लैक निकला है वो। इस तरीके से हम इसे छानते रहेंगे। और ये देखिए हमने इसे स्टेन कर लिया है, यानी कि छान लिया है और ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही ब्लैक लिक्विड बना है। अब इसमें हमें क्या मिक्स करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। इसमें आपको हिना मिलाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हिना मिलाकर आपके बालों में अगर रेड कलर आएगा तो फिर आप बोलेंगे रेड कलर आ गया। तो इसमें आप गुड़हल के जो पत्तों का पाउडर होता है ना, गुड़हल के जो फूल होते हैं उसके पत्तों का पाउडर आप इसमें इस्तेमाल कीजिएगा। तो ये इसमें मैं दो चम्मच गुड़हल के फूल के पत्तों का पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि गुड़हल के जो फूल के पत्ते होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट वाले होते हैं और बालों को कलर करने के लिए तो बहुत ही अच्छे होते हैं वो। तो इसमें हम गुड़हल के जो पत्ते होते हैं उसका पाउडर डालेंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, और इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा बालों में। अभी आपको लग रहा है कि इसका कलर आप देखेंगे रेड कलर हो रहा है, डार्क बरगंडी जैसा आपको लग रहा होगा, लेकिन ये कलर ऐसा नहीं है। जब क्योंकि ये जड़ों पर वर्क करेगा और ये इसमें सल्फ़र बहुत ज़्यादा मात्रा में है, तो ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही पावरफुल है बालों को कलर देने के लिए। और इससे जल्दी से बालों का कलर भी नहीं निकलेगा, जैसे कि मैंने आपको बताया, क्योंकि इसमें जो हमने हर्ब इस्तेमाल किया ना वो बहुत अच्छी हैं। प्याज के छिलके और लहसुन के छिलके तो बालों के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। जिन लोगों के बाल उड़ गए हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी वीडियो है जो आज मैं आपको बता रही हूँ। और जो जिन लोगों के बाल उड़ गए हैं उनके लिए तो अच्छी है ही है, लेकिन जिन लोगों को बालों को काला करना है उनके लिए बहुत ही रामबाण नुस्खा है जो आज मैं बता रही हूँ। आपको इसे जैसे ड्राई डाई करने वाला ब्रश होता है उसकी सहायता से या फिर आप कॉटन की सहायता से इसे अपने बालों में लगाकर छोड़ दीजिएगा। अगर आपको और गाढ़ा करना है इसे और आप हिना पसंद करते हैं तो आप इसे हिना मिला सकते हैं, लेकिन अगर आप हिना अवॉइड करते हैं, हिना आपको पसंद नहीं है, तो आप इसे नॉर्मल इसी तरीके से अपने बालों में कॉटन की सहायता से या फिर ग्लव्स पहनकर या फिर ब्रश की सहायता से अच्छे से बालों में मसाज कर छोड़ दीजिएगा। ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इसका बालों में, क्योंकि इसे लगाने के बाद आपको थोड़ा सा सिर में गर्मी का एहसास होगा। उससे क्या होगा, ये जो बालों की जड़ें आपकी बहुत ज़्यादा डेड हो गई हैं, वो बहुत जल्दी आपकी रीजनरेट हो जाएँगी, यानी कि दोबारा वो जड़ें काम करना शुरू कर देंगी, बाल निकलने शुरू हो जाएँगे और जो जिनकी वजह से आपके बाल सफ़ेद हो गए हैं ना, क्योंकि जब जड़ें डेड हो जाती हैं तभी वाइट बाल होते हैं, उनका मेलेनिन बिल्कुल ख़त्म हो जाता है तो उससे मेलेनिन बनेगा और आपको इसका बहुत ही जल्दी फ़र्क लगेगा, इससे बहुत जल्दी बाल काले निकल।